Hello friends, welcome to new student lecture video from medical lab tech Subhra. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लॉटिंग फैक्टर्स के बारे में। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सा सवाल है what are clotting factors और उसके जो ट्वेल्व क्लॉटिंग फैक्टर्स का नाम। तो इससे पहले आप लोगों को पूरा पता होना चाहिए कि क्लॉटिंग क्या होता है, what are the names of the clotting factors और कोआगुलेशन क्या होता है, दोनों में कुछ डिफरेंस होता है या फिर दोनों सेम ही होते हैं। तो चलिए इस वीडियो को आगे लेके चलते हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक भी कर देना, क्योंकि इस चैनल पर आप लोगों को मिल जाएंगे मेडिकल laboratory technician के लिए बहुत सारे सेमेस्टर एग्जामिनेशन के लिए theoretical questions, practical oriented videos as well as multiple choice questions, और आगे भी जितने सारे competitive examination आ रहा है उसके लिए तैयारी भी हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, so let's discuss about blood coagulation. तो blood is a fluid connective tissue होता है, आप लोगों को पता होगा blood is a body fluid. ठीक है, हमारे बॉडी में प्रेजेंट होता है ये ब्लड जो होता है। अगर when ever it gets injured, मतलब कभी भी अगर हमारे बॉडी में कहीं पे भी इंजरी हो जाता है, it may be externally और it may be internally. कभी कभार पता होता है ना, कभी भी एक्सीडेंट अगर हमारा हो जाता है तो इंटरनली क्या होता है ना, हमारा इंजरी हो जाता है, जो कि बाहर जो इंजरी होता है that is different from the internal injury, क्योंकि हमारे जो इंटरनल ऑर्गन, जो एनाटॉमी ऑफ ह्यूमन में आप लोगों ने पढ़ा होगा, बहुत सारे जो ऑर्गन जैसे कि लीवर हो गया, किडनी हो गया, यूटेरस हो गया आप लोगों का, और उसके बाद गॉल ब्लैडर, स्टोमक, पैनक्रीज, बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जो कि बहुत मतलब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। तो अगर इंटरनली भी ये इंज्योर हो जाते हैं इन केस ब्लड सेट्स, ठीक है, तो four to five, four to within four to eight minutes ये क्या हो जाता है ना, सेट कर जाता है, ये क्लॉट कर जाता है, ये कोआगुलेट कर जाता है। अगर हम इसको सिंपल तरह से समझें, इसका मतलब यही होता है कि within five to eight minutes वो जो फ्लूइड होता है, ब्लड जो होता है, बॉडी फ्लूइड होता है, इट लूजेस इट्स फ्लूइडिटी। ये जो फ्लो करने का नेचर है, उसका फ्लूइडिटी नेचर है, वो लूज़ कर देता है and it become a semi solid jelly like material. आप लोगों ने जेली तो देखा ही होगा, तो वो सेमी सॉलिड जेली मटेरियल जैसा हो जाता है at the site of that injury, चाहे वो इंटरनली हो चाहे एक्सटर्नली हो। कहीं पे भी अगर आप लोगों का इंजरी हो जाता है तो आप लोगों को पता चलता है कि after seven to eight minutes उसके वहाँ पे एक मतलब जेली टाइप से आप लोगों को कुछ दिख रहा है, सेमी सॉलिड सा दिख रहा है। So that is the point is कि वहाँ पे होता है आप लोगों का कोआगुलेशन और उसको भी आप लोग बोलते हो क्लॉटिंग, क्लॉट कर गया। और ये तो हमारी ह्यूमन बॉडी में, बाकी आप लोग सारे लोग तो laboratory technician ही, आप लोगों को पता ही होगा कि ब्लड को जब हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मली जो प्लेन वायल भी होता है, जो आप लोगों का क्लॉट एक्टिवेटर होता है, जिसमें हम इसमें अगर ब्लड को रखते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, वो जो सीरम है वो सेपरेट हो जाता है, बाकी नीचे जो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट वो क्या करते हैं, क्लॉट कर जाते हैं, कोआगुलेट हो जाता है। हम लोग क्या करते हैं उसके बाद सीरम का जो टेस्ट होता है हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, इन केस वेयर हम लोग यूज़ करते हैं एंटीकोआगुलेंट, तो एंटीकोआगुलेंट मतलब जब यूज़ करते हैं हम लोगों को जब होल ब्लड चाहिए होता है, जब हम लोगों को होल ब्लड चाहिए होगा तब हम लोग क्या करेंगे, एंटीकोआगुलेंट ऐड कर लेंगे, तो उसमें क्लॉटिंग नहीं होगा, कोआगुलेशन नहीं होगा और हम लोगों को मिल जाएगा प्लाज्मा एज वेल एज हम कभी भी अगर होल ब्लड चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कभी भी मतलब within four to five hours. तो ये होता है आप लोगों को सीरम और प्लाज्मा में डिफरेंस आप लोगों को पता ही है। तो ये होता है कोआगुलेशन मेनली जो क्लॉटिंग होता है। लेकिन आप लोगों को जितना सिंपल लगता है कि हाँ यहाँ पे इंजरी हो गया और वुंड हो गया कहीं पे भी और उसके बाद ये क्लॉट कर गया, ये इतना सिंपल इतना आसान नहीं है। अगर हम लोग उसको देखें, ये दो पाथवे में, टू पाथवेज में क्लॉटिंग हैपेंस। एक होता है इंट्रिंसिक पाथवे, एक दूसरा होता है एक्सट्रिंसिक पाथवे। पूरा इन डिटेल हम लोग नहीं जाएंगे, हम लोग आज इस video lecture में सिर्फ बात करेंगे clotting factor के नाम। आप लोगों को कहीं पे भी पूछ लिया होगा कि clotting factor 8 का नाम क्या होता है, ये जो होता है ना रोमन नंबर में है और दिस इज इंटरनेशनली एक्सेप्टेड। तो इसका अगर आप लोग देखोगे चार्ट जो देखोगे, फैक्टर 1, फैक्टर 2 ऐसे लिखा होगा, फैक्टर 1 2 नहीं लिखा होगा, लिखा होगा factor I, factor second I, third I, I V, V, ये सब रोमन नंबर होते हैं ना। तो ये जो लेटर में लिखा होगा ये आपका जो होता है clotting factor का नाम। तो चलिए शुरू करते हैं। का नाम कौन सा फैक्टर है आपको पूरा याद रखना है, ठीक है। First of all the first factor is factor number 1 और उसका कॉमन नाम क्या है, fibrinogen. Fibrinogen जो होता है ये होता है फैक्टर नंबर 1 का नाम और उसका क्या काम होता है, उसका फिब्रिन क्लॉट। जो क्लॉट बनता है कैसे बनता है, वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा कहीं पे भी अगर when the blood loses its fluidity, तो वो जो क्लॉट फॉर्मेशन होता है, जो थ्रेड्स होता है वो फिब्रिन होता है। तो ये होता है आप लोगों का clot factor number 1, that is the fibrinogen. Next will move towards the factor number 2, that is prothrombin. Prothrombin it will activate thrombin, ठीक है। उसके बाद ही जाके आप लोगों का fibrinogen आके फिब्रिन क्लॉट बनाता है। तो ये इसका भी इंपॉर्टेंट रोल है। This is the factor number 2, that is the prothrombin. Next है फैक्टर नंबर 3। फैक्टर नंबर 3 पे आप लोगों का आ जाएगा थ्रोम्बोप्लास्टिन। थ्रोम्बोप्लास्टिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा जो है सवाल है, कभी कभार पूछ लेगा ऐसे कि फैक्टर नंबर 3 का नाम क्या है, that is the thromboplastin. Next है फैक्टर नंबर 4, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फैक्टर नंबर 4 होता है कैल्शियम। कैल्शियम डबल प्लस होता है और ये कैल्शियम हम लोग क्या करते हैं ना, जब एंटीकोएगुलेंट यूज़ करते हैं, कुछ एंटीकोएगुलेंट्स ऐसे भी होते हैं जो कि कैल्शियम को रिमूव करता है सो that ये कोआगुलेशन ना हो जाए, ठीक है। Cal-, because calcium helps in clotting और कोआगुलेशन। अगर हम लोग ये कैल्शियम को रिमूव कर देंगे तो वो जो ब्लड होगा वो क्लॉट नहीं करेगा या फिर कोआगुलेशन नहीं होगा। ये वाला मेथड हम लोग यूज़ करते हैं ब्लड बैंकिंग में, ठीक है, ताकि हम लोग उसको स्टोर कर सके होल ब्लड को। फैक्टर नंबर 5 जो है वो है प्रो एक्सेलरिन, ठीक है, ये है फैक्टर नंबर 5। नेक्स्ट जो फैक्टर नंबर 6 है वो था आप लोगों का एक्सेलरिन, जो कि डिलीट ऑलरेडी हो चुका है। फैक्टर नंबर 6 जो है वो डिलीट हो चुका है। तो फैक्टर नंबर 7 का नाम है प्रो कन्वर्टिन। फैक्टर नंबर 7 का क्या नाम है, प्रो कन्वर्टिन। आप लोग देख सकते हो कितने जो 12 फैक्टर्स हैं आप लोगों का, ये पूरा कैसे यूज़ होता है, जैसे कि मतलब ये है clotting factors और इतने clotting factors यूज़ होते हैं फॉर ब्लड क्लॉटिंग और ब्लड कोआगुलेशन। जितना आसानी से आप लोगों को दिख जाता है कि हाँ तुरंत ही क्लॉट हो गया, इतना आसानी से वो अंदर में नहीं होता, पूरा होता है, उसका पाथवे होता है।
इतने सारे clotting factor का काम होता है, सबका फंक्शन होता है, ठीक है। फैक्टर नंबर सेवन है प्रो कन्वर्टिन। फैक्टर नंबर एट है, सबसे इंपॉर्टेंट है factor number eight. Factor number eight है anti haemophilic globulin. Anti haemophilic globulin is the factor number eight. Factor number nine है, याद रखना है अच्छे से आप लोगों को। Factor number nine is the Christmas factor. आप सब लोग क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हो, ठीक है, तो वो क्रिसमस फैक्टर होता है फैक्टर नंबर नाइन। तो नाइन जो फैक्टर होता है वो होता है क्रिसमस फैक्टर। और फैक्टर नंबर टेन है स्टुअर्ट पावर फैक्टर। तो टेन हो गया आप लोगों का स्टुअर्ट पावर फैक्टर। तो ये होता है नाइन टेन, नाइन का आप लोगों ने देख लिया होता है क्रिसमस फैक्टर। फैक्टर नंबर टेन है Stuart power factor. Factor number eleven है जो एक्स आई है वो है plasma thromboplastin antecedent. Plasma thromboplastin antecedent is the factor number eleven, that is the X I. Next होता है आप लोगों का factor number twelve. Twelve number factor पे है आप लोगों का हेजमैन फैक्टर। हेजमैन फैक्टर होता है, आप लोग स्पेलिंग इसका देख लीजिएगा। फैक्टर नंबर ट्वेल्व होता है Hageman factor and factor number thirteen होता है फिब्रिन स्टेबिलाईजिंग फैक्टर। तो ये होता है पूरा जो ट्वेल्व थर्टीन फैक्टर का नाम आप लोगों ने देख लिया, इसको याद कर लीजिए। और इसका काम इतना इम्पोर्टेंट जो है, हम लोगों को नहीं लगता कि एग्जामिनेशन के लिए इतना इम्पोर्टेंट है जितना laboratory technician के लिए इम्पोर्टेंट है। मैं बता रही हूँ कि twelve factors, I am sorry thirteen factors, thirteen factors are very much important. उसका नाम और उसका कौन सा फैक्टर है आप लोग इसको याद रख लीजिए, ठीक है। अगर वीडियो से आप लोगों को कुछ भी हेल्प हुआ हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। फिर मिलते हैं in the next video lecture, तब तक के लिए इस वीडियो को अच्छे से देखते रहिए। Thank you.